Hello everyone, welcome to bpsc Adda. 66th bpsc mains programme के तहत आज का हमारा टॉपिक है राजनीति में बढ़ता अपराधीकरण। यह टॉपिक आपके आगामी 66th BPSC mains के अलावा CDPO mains, UPPCS mains एवं UPSC mains के लिए इंपॉर्टेंट होगा। इस टॉपिक के अंतर्गत हम देखने का प्रयत्न करेंगे कि supreme court के द्वारा हाल ही में दिए गए कुछ फैसले से राजनीति में बढ़ता हुआ अपराधीकरण पर क्या असर पड़ा और supreme court के द्वारा दिए गए जो फैसले हैं वो कितना इफेक्टिव है। हम यह भी देखने का प्रयत्न करेंगे कि 2019 के जो लोकसभा चुनाव हुआ था उसमें दागी प्रत्याशियों की संख्या क्या रही एवं हाल ही में बिहार विधानसभा चुनाव में चुनकर आए हुए दागी प्रत्याशियों की संख्या क्या है। इन सब की चर्चा हम इस पूरे वीडियो में करेंगे, तो बने रहें वीडियो के अंत तक। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, सो that इस चैनल पर जैसे ही कोई वीडियो अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, अर्थात आपको अपडेशन मिल जाए। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। राजनीति में बढ़ते हुए अपराधीकरण के संदर्भ में दायर एक याचिका पर सुनवाई करते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने 14 फरवरी 2020 को एक महत्वपूर्ण फैसला सुनाया था। न्यायालय ने सभी राष्ट्रीय और क्षेत्रीय राजनीतिक दलों को आपराधिक पृष्ठभूमि वाले उम्मीदवारों की सूची दल की वेबसाइट के साथ सोशल मीडिया एवं अन्य सार्वजनिक मंचों पर साझा करने का निर्देश दिया था। जो 14 फरवरी 2020 को फैसला सुनाया था supreme court में, उसमें supreme court ने यह फैसला दिया था कि सभी राष्ट्रीय और क्षेत्रीय राजनीतिक दल हैं उनको जो भी आपराधिक पृष्ठभूमि वाले उम्मीदवार की सूची वो तैयार कर रहे हैं, अर्थात उनकी जो कैंडिडेट है, जब कोई भी दल यह फैसला लेता है कि सो एंड सो कैंडिडेट हमारे दल से इलेक्शन लड़ने जा रहा है, तो उसमें जो भी कैंडिडेट, सपोज that अगर 10 कैंडिडेट है बीजेपी का, 10 कैंडिडेट है कांग्रेस का, तो प्रत्येक दल की यह जिम्मेदारी होगी कि उस 10 कैंडिडेट में कितने ऐसे कैंडिडेट हैं जिन पर कुछ न कुछ आरोप लगे हैं, अर्थात दागी हैं। इन सभी का जो नाम है उनको राजनीतिक दलों का जो अपना वेबसाइट है उस पर डालना होगा। इसके साथ ही सोशल मीडिया और अन्य सार्वजनिक मंचों पर भी यह साझा करना होगा कि इसमें सो एंड सो जो भी व्यक्ति दागी प्रवृत्ति के हैं उनके नामों को उसमें उजागर किया जाएगा। राजनीतिक दलों को ऐसे उम्मीदवारों की जानकारी का जो है सार्वजनिक कर उम्मीदवार के चयन के 72 घंटे के अंदर इस संदर्भ में चुनाव आयोग को सूचित करना होगा। इसके साथ ही आपको चुनावों की जो सूची है उसको 72 घंटे के अंदर चुनाव आयोग को सौंपना होगा कि ये एक कैंडिडेट हैं जिन पर कुछ ना कुछ केस पेंडिंग है। यदि कोई राजनीतिक दल सर्वोच्च न्यायालय के आदेशों का पालन नहीं करता है तो इसे न्यायालय की अवमानना अर्थात कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट माना जाएगा और चुनाव आयोग ऐसे राजनीतिक दलों पर कार्रवाई भी कर सकता है।
अगर आप चुनाव आयोग को ये लिस्ट नहीं सौंपते हैं, अर्थात supreme court के द्वारा दिए गए फैसलों को आप एडॉप्ट नहीं करते हैं, बीइंग अ पॉलिटिकल पार्टी कोई एडॉप्ट नहीं करता है, तो उसे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट समझा जाएगा और इस पर चुनाव आयोग कार्रवाई भी कर सकता है। अब हम देखेंगे कि supreme court के द्वारा राजनीतिक अपराधीकरण पर नियंत्रण के लिए जो उपाय किए गए वो क्या-क्या हैं। सर्वोच्च न्यायालय ने यह कदम जो है राजनीति में आपराधिक पृष्ठभूमि के लोगों की बढ़ती संख्या पर नियंत्रण, चुनावी पारदर्शिता और जनता के प्रति राजनीतिक दलों के उत्तरदायित्वों को सुनिश्चित करने के लिए उठाया है। यहाँ ऐसा कहने का मतलब यह है कि supreme court के द्वारा जो दिया गया जो फैसला है वो राजनीति में बढ़ते हुए आपराधिक पृष्ठभूमि के जो लोग हैं उनको नियंत्रण एवं चुनावी पारदर्शिता और जनता के प्रति राजनीतिक दलों की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसकी सुनिश्चित करने के लिए ऐसा कदम उठाया जा रहा है। कई बार ऐसा देखा जाता है कि ये सब supreme court के द्वारा उठाए गए ये सब कदमों को जुडिशियल एक्टिविज्म का भी नाम दे दिया जाता है। राजनीति में बढ़ते अपराधीकरण को रोकने के लिए सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिए गए आदेशों को अगर हम देखें तो उसके प्रमुख बिंदु को हम इस तरीके से डिस्कस कर सकते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के आदेशानुसार राजनीतिक दलों, चाहे वो केंद्र हो या राज्य स्तर पर हो, को अपनी चयनित उम्मीदवार पर चल रहे आपराधिक मामलों की विस्तृत जानकारी जो है उनके अपनों वेबसाइट पर साझा करनी होगी। सर्वोच्च न्यायालय के जो फैसला है वो केंद्र व राज्य स्तर पर जितने भी राजनीतिक दल हैं इन सब पर ये लागू होता है। उनको अपने चयनित उम्मीदवार अर्थात जो भी कैंडिडेट वो सेलेक्ट किए हैं चुनाव के लिए, मान लेते हैं अभी बंगाल का चुनाव है, एक एग्जाम्पल के तौर पर ले रहा हूँ। बंगाल चुनाव में जो भी कैंडिडेट बीजेपी के हों, टीएमसी के हो, कांग्रेस का हो या अन्य किसी भी पार्टियां को हो, जो भी पार्टी अपना कैंडिडेट को चुन लिया है अर्थात सेलेक्ट कर लिया कि सो एंड सो पार्टी जो है बीजेपी से लड़ेगी, so and so party TMT, so and so candidate TMC से लड़ेगी, तो जो भी कैंडिडेट जो है जिस पार्टी से भी लड़ रहे हों तो इस यह रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है पार्टी की होगी कि अपने कैंडिडेट के लिस्ट में से वैसे कैंडिडेट जिन जो दागी हैं अर्थात जिन पर कुछ ना कुछ आरोप है उनका नाम वेबसाइट पर सार्वजनिक करे और यह सूचना सोशल मीडिया एवं जो भी है एक माध्यम है उसको थ्रू सारे लोगों को बताए और चुनाव आयोग को भी इन्फॉर्म करे। अब देखते हैं इसमें आपराधिक प्रवृत्ति जो इसमें जो है क्या क्या आपको बताना है। अपराध की प्रकृति बताना है, चार्जशीट बताना है कि किस से संबंधित जो है ये केस है, संबंधित न्यायालय का नाम बताना है कि आखिर कौन से कोर्ट में ये केस जो है चल रहा है और केस का नंबर आदि आपको बताना पड़ेगा। अर्थात कहने का मतलब एक पॉलिटिकल पार्टी को अपराध की जो जो उस व्यक्ति का नाम, अगर कोई व्यक्ति आपराधिक प्रवृत्ति के है तो उसको अपराध की प्रकृति बताना होगा, चार्जशीट बताना होगा, संबंधित न्यायालय का नाम अर्थात जो भी न्यायालय में केस पेंडिंग है उसको बताना होगा और केस नंबर आदि जानकारियाँ शामिल है।
आदेश के अनुसार प्रत्याशी पर दर्ज मामलों की विस्तृत जानकारी को एक राष्ट्रीय और स्थानीय भाषा के अखबार में प्रकाशित कर, करने के साथ साथ दल के आपराधिक जो है सोशल मीडिया खातों जैसे फेसबुक, ट्विटर आदि पर भी साझा करना होगा। अर्थात कहने का मतलब यह है कि पॉलिटिकल पार्टी की यह रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि जो भी प्रत्याशी पर कुछ मामला दर्ज है उसको राष्ट्रीय अर्थात नेशनल और लोकल अखबार में आपको प्रकाशित करने के साथ साथ social media like Facebook, Twitter, WhatsApp सभी पर आपको साझा करना होगा कि ये जो है व्यक्ति है उन पर ये ये केस है पहले से। राजनीतिक दलों को प्रत्याशी पर चल रहे आपराधिक मामले से जुड़ी समस्त जानकारियां प्रत्याशी के चयन के 48 घंटे के अंदर या नामांकन भरने की पहली तिथि से दो सप्ताह पूर्व ही सार्वजनिक करनी होगी। अर्थात 48 घंटा या दो सप्ताह पूर्व जो भी पहले हो उसमें यह सार्वजनिक करनी होगी। जब जैसे ही आप उनको चुन लेते हैं, पॉलिटिकल पार्टी चुन लेता है, वैसे ही उसको देखिए चुनने का मतलब यहाँ पर यह नहीं है कि वो जीत जाते हैं। चुनने का मतलब यहाँ पर मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जैसे ही पॉलिटिकल पार्टियाँ यह डिसीजन ले लेता है कि कोई बंदा, कौन सा बंदा जो है किस सीट पर चुनाव लड़ रहा है, अर्थात अगर कोई सीट है उस पर पॉलिटिकल पार्टी ये डिसाइड कर चुकी है कि इस सीट पर से mister X will fight the election, then the it will be responsibility of political party to declare its name. तो उसको यह पॉलिटिकल पार्टी की जिम्मेदारी हो जाएगी बताना कि यह इन पर जो है किस तरह के अगर कोई केस है तो बताना होगा पॉलिटिकल पार्टी को कि इन पर इस तरह की का केस है, आ, प्रकृति क्या है, चार्जशीट बताना होगा, संबंधित न्यायालय का नाम बताना होगा और केस का नंबर बताना होगा। सर्वोच्च न्यायालय के निर्देशों के तहत राजनीतिक दलों को प्रत्याशी के चयन के बहत्तर घंटे के अंदर न्यायालय के आदेश के अनुपालन संबंधी रिपोर्ट चुनाव आयोग को सौंपना अनिवार्य होगा, जैसा कि हम इसके बारे में पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। और अगर ऐसा करने की नहीं स्थिति में होता है तो इसे न्यायालय के आदेश की अवमानना माना जाएगा और उन दल पर कार्रवाई की जाएगी। अर्थात अगर कोई पॉलिटिकल पार्टियां ऐसा नहीं करती है, नहीं डिक्लेयर करता है, तो इसे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट समझा जाएगा और उस पर चुनाव आयोग के द्वारा कार्रवाई किया जाएगा। इसके साथ ही राजनीतिक दलों को संबंधित प्रत्याशियों के चयन का कारण बताना होगा। अर्थात पॉलिटिकल पार्टियों को यह भी बताना होगा कि इस व्यक्ति को जो चयन हमने किया है किस कारण से किया है। तो सबसे पहले तो यह बताना होगा प्रत्याशी के चयन का उनको कारण बताना होगा कि किस लिए उनको चयन किया गया है, और उनको यह भी बताना होगा कि संबंधित प्रत्याशी के स्थान पर अगर कोई व्यक्ति मान लेते हैं कि आपराधिक पृष्ठभूमि के है तो उनके स्थान पर आखिर हम क्यों नहीं आपराधिक जो बिना आपराधिक पृष्ठभूमि के लोग हैं उनको क्यों नहीं चयन कर सकते हैं। अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी जो है मिस्टर एक्स को, जो कि आपराधिक प्रवृत्ति के है, चयन कर लेता है कि भाई इस सीट पर मिस्टर एक्स ही खड़ा होगा, जिन पर काफी ही संगीन आरोप लगे हैं या कोई भी आरोप लगा है, चुन लेता है, तो उस पॉलिटिकल पार्टी को यह भी बताना होगा कि आखिर हम इसको क्यों चुने हैं और इसके स्थान पर वैसे व्यक्ति जिन पर को-, अब कोई भी किसी भी प्रकार का कोई आपराधिक केस दर्ज नहीं है उनको आखिर क्यों नहीं चुन सकते हैं। So this justification will required to publish to a political party on a social media और पेपर, और it will have to provide to election commission. न्यायालय ने अपने आदेश में यह भी स्पष्ट किया कि प्रत्याशी के रूप में चयन का कारण व्यक्ति की योग्यता, उपलब्धियां आदि के संदर्भ में होना चाहिए, न कि उनकी चुनाव जीतने की क्षमता अर्थात विन एबिलिटी के संदर्भ में होनी चाहिए। supreme court ने यहां तक यह भी एयरलाइन कर लिया है कि जो चुनाव में पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा कैंडिडेट का सिलेक्शन होता है उसमें जो कैंडिडेट का सिलेक्शन होना चाहिए व्यक्ति की मेरिट पर होना चाहिए, अचीवमेंट पर होना चाहिए, न कि विन एबिलिटी पर होना चाहिए। अर्थात अगर कोई व्यक्ति बाहुबली है तो वो जीत सकता है, उनकी विनिंग कैपेबिलिटी अलग, देखिए विनिंग कैपेबिलिटी अलग होती है, क्वालिफिकेशन अलग होती है। कोई व्यक्ति की जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो काफ़ी हायर है, but he cannot win election because he is not having influential power, local influential power जिसको हम बोलते हैं, is not having, but he is having qualification which is going to help the country, which is going to help the local bodies, but political party do not pick that person rather than picking a tainted person. Political पार्टियां ऐसा देखने को हमेशा मिलता है कि उस व्यक्ति को प्रेफरेंस ज़्यादा देते हैं जिनकी विन एबिलिटी ज़्यादा होती है, अर्थात जिनकी जीतने की संभावना ज़्यादा होती है। आप देखे होंगे कि वैसे व्यक्तियों को टिकट दिया जाता है जिनकी विनिंग इन्फ्लुएंशियल जो है, विनिंग, अ, एबिलिटी जो है काफ़ी ज़्यादा होती है, उनकी जो इन्फ्लुएंस है लोकल लोगों पर जितना ज़्यादा होता है उनकी टिकट मिलने की संभावना उतना ही बढ़ जाती है। वैसे कैंडिडेट जिनकी योग्यता है और उनको पॉलिटिकल पार्टियों को द्वारा टिकट दिया गया है बहुत ही कम देखने को मिलता है। सर्वोच्च न्यायालय का यह फैसला केंद्र और राज्य के सभी राजनीतिक दलों पर लागू होगा। supreme court का जो यह जजमेंट है, अर्थात पॉलिटिकल पार्टियों के बारे में, पॉलिटिकल पार्टियों को अपने कैंडिडेट जो चुन रहे हैं, जो इलेक्शन में लड़ रहा है, उनके बारे में बताने का जो फैसला है वो हर पॉलिटिकल पार्टी पर, चाहे वो केंद्र का हो या राज्य स्तर का हो, सभी पर लागू होगा। जैसा कि दातव्य है कि सर्वोच्च न्यायालय ने यह आदेश वर्ष 2018 के अपने ही एक फैसले पर दाखिल एक अवमानना याचिका अर्थात कंटेम्प्ट पिटीशन के सुनवाई के बाद दिया है। ये जो फैसला है supreme court के द्वारा अपने ही एक फैसला में जो उन्होंने जो जजमेंट दिया था कंटेम्प्ट पिटीशन पर, उसी की सुनवाई करते हुए ये फैसला दिया था। वर्ष 2018 के अपने फैसले में न्यायालय की एक संवैधानिक पीठ ने पब्लिक इंटरेस्ट फाउंडेशन बनाम भारत संघ अर्थात public interest foundation versus union of India मामले में सभी राजनीतिक दलों को अपने प्रत्याशियों पर दर्ज आपराधिक मामले की विस्तृत जानकारी को अपनी वेबसाइट पर के साथ साथ समाचार पत्रों और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया।
में जारी करने का आदेश दिए थे। अब हम देखने का प्रयत्न करते हैं कि आपराधिक पृष्ठभूमि के जनप्रतिनिधियों की जो बढ़ती संख्या है उसकी कुछ डाटा को हम देख लेते हैं कि क्या है, आखिर किस रेशियो में जो आपराधिक प्रवृत्ति के लोग हैं वो चुनकर संविधान और लोकल विधानसभा में आ रहे हैं। देश की स्वतंत्रता के समय ब्रिटिश शासन के द्वारा, अर्थात ब्रिटानी ब्रिटिश इंडिया जो शासन थी, ब्रिटिश इंडिया शासन थी, उसके द्वारा भारतीय नेताओं पर कई झूठे आपराधिक मामले दर्ज किए गए थे। एक थोड़ा सा हम बैकग्राउंड देख लेते हैं कि क्या रहा है रिकॉर्ड किए गए थे, अर्थात आपराधिक मामले के झूठे केस भी दर्ज किए जाते थे ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा। अतः उस समय आपराधिक पृष्ठभूमि को चुनाव में भाग लेने की बाधा के तौर पर नहीं लिया गया था। अर्थात जब ब्रिटिश हमारा देश आज़ाद हो रहा था तो उस समय जो है ब्रिटिश सरकार के द्वारा हमारे कुछ वैसे लीडर जो काफ़ी ही इन्फ्लुएंशियल थे उन पर आपराधिक मामलों का केस दर्ज कर दिया गया था। तो उस समय जो थी आपराधिक पृष्ठभूमि को चुनाव में भाग लेने का बाधा के तौर पर अर्थात हिंड्रेंस के तौर पर नहीं देखा जा रहा था, उनको कोई रोक नहीं था। परंतु देश की स्वतंत्रता के बाद से ही राजनीति में आपराधिक पृष्ठभूमि वाले लोगों के संदर्भ में प्रश्न उठते रहे हैं और पिछले कुछ वर्षों में इसमें भारी वृद्धि देखी गई है। अर्थात लोगों ने अब क्वेश्चन करना शुरू कर दिया है कि आखिर कोई पॉलिटिकल पार्टियां जो है क्यों दागियों को टिकट दे रहा है, और हाल ही के दिनों में ऐसे क्वेश्चनों की संख्या में वृद्धि देखी गई है। अगर हम न्यायालय के द्वारा प्रस्तुत एक डाटा को देखने का कोशिश करें तो वर्ष 2004 में संसद में 24% सदस्यों पर आपराधिक मामले पेंडिंग थे, अर्थात आपराधिक मामले लंबित थे 24% आप देख सकते हैं 2004 में था। वहीं वर्ष 2009 में संसद के कुल सदस्यों, जो भी सदस्य हैं उनमें से 30% सदस्यों पर आपराधिक मामले लंबित थे और वर्ष 2014 में इनकी संख्या बढ़कर 30% हो गई। सो यह भी आप देख सकते हैं कि जो वर्ष 2004 था उसमें 24%, 2009 में पेंडिंग 30% और 2014 में भी 30%। वहीं अगर हम वर्ष 2019 में आम चुनाव में से जो संसद में चुनकर आए उनमें यह जो संख्या थी वो 43% पर आपराधिक मामले दर्ज थे। अर्थात जो भी व्यक्ति चुनकर संसद में आए थे उन पर 43% जो है आपराधिक मामले दर्ज थे। सो आप देख सकते हैं जो ग्राफ जो है वो बढ़ते ही चला गया। इस तरीके से जो ग्राफ है, आप अगर एक ग्राफ बनाएं तो ग्राफ जो है वो बढ़ते ही जा रहा है, 24%, 30%, 30% और 43%। एक बार फिर बता दूं कि 2004 में संसद में कुल 24% जो है आपराधिक मामले के केस पेंडिंग थे। वहीं वर्ष 2009 और 2014 में ये जो पेंडिंग जो मामले थे वो 30% थी। वहीं वर्ष 2019 के आम चुनाव में संसद में चुनकर आए कुल सदस्यों में से 43% पर आपराधिक मामले दर्ज थे। इन सब के बावजूद आप सोचिए कि supreme court के द्वारा किए गए सभी चीज़ों के बावजूद ये, ये डाटा है आपको जो कि supreme court के द्वारा दिया गया है।
अब हम देखने का प्रयत्न करते हैं कि जो हाल ही में बिहार विधानसभा चुनाव हुआ था उसमें चुने हुए कैंडिडेट में कितने प्रतिशत ऐसे कैंडिडेट थे जो जिन पर कुछ आपराधिक केस दर्ज था, किसी न किसी तरह का केस दर्ज था। जो भी कैंडिडेट जीत कर आए हैं, जितने भी कैंडिडेट इस बार बिहार विधानसभा चुनाव में जीत कर आए हैं, जीते प्रत्याशियों में दो तिहाई जो कैंडिडेट हैं वो दागी है। जो बिहार विधानसभा चुनाव हुआ था उसमें टोटल जो जीते हुए प्रत्याशी हैं उसमें दो तिहाई जो लोग हैं वो दागे हुए। ऐसा आप देखे होंगे कि इस बार जो बिहार विधानसभा चुनाव हुआ उसमें करोड़पतियों को टिकट दिया गया था। अर्थात हर पार्टी ये कोशिश कर रही थी कि जिनके पास पूंजी ज़्यादा है, जिनके पास पैसा ज़्यादा है, उनको टिकट दिया जाए। और ऐसा देखा गया कि आपराधिक प्रवृत्ति के जो लोग हैं उनकी संख्या, उनको टिकट देने में हर एक पार्टियां ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। हर पार्टियां लगता है ऐसा होड़ में था कि सबसे ज़्यादा टिकट जो है दागी प्रवृत्ति के लोग को हम देंगे, हम देंगे, हम देंगे। एक रेस लगा हुआ था। और इसका रिजल्ट भी आप देखेंगे कि करीब करीब बत्तीस प्रतिशत लोगों को, बत्तीस प्रतिशत लोग ऐसे थे जिन जो इन पर आपराधिक केस दर्ज था उनको टिकट दिया गया। और सबसे बड़ी चीज ये देखिए कि जब यह रिजल्ट आया, बिहार विधानसभा चुनाव का रिजल्ट आया, तो ये बत्तीस प्रतिशत दो तिहाई में कन्वर्ट हो गया। अर्थात विनिंग एबिलिटी की अगर हम बात करें तो ये आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों को जो जीत जो है वो दो तिहाई में कन्वर्ट हो गया। चुनाव में जीते हुए करोड़पतियों की अगर हम संख्या की बात करें तो 2015 में आप देखेंगे कि 2015 में एक सौ बासठ कैंडिडेट जो थे वो करोड़पति थे, अर्थात सड़सठ प्रतिशत, सिक्सटी सेवन प्रतिशत जो व्यक्ति थे वो करोड़पति थे। वहीं 2020 में यह संख्या बढ़कर एक सौ चौरानवे हो गई और यह प्रतिशत में इक्यासी प्रतिशत हो गई। इस डाटा को आप याद रखिएगा, अगर बिहार की एग्जाम आप दे रहे हैं और इस तरह के डाटा को आप लिखते हैं तो एग्जामिनर ये समझेगा कि he is up to date to the point. इस डाटा को आपको याद रखना ही पड़ेगा। अगर इस डाटा को आप याद नहीं रखते हैं तो आप बिहार के, क्योंकि क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन क्या होगा कि हाल ही में जो आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों की जो देख, अ, संख्या में बढ़ोतरी हुई है उसके बारे में बताएं और इसको बिहार से संदर्भित कर बताएं। जब भी क्वेश्चन पूछेगा तो आपको बिहार से ऐड करके ही क्वेश्चन पूछेगा। सो सेकंड पार्ट जो होगा वो बिहार ही होगा। So you have to write about the Bihar also. So it is better to learn, it is better to mug up this data for your mains writing because it is going to help you a lot. ये जो डाटा है आपको अपने मेंस आंसर राइटिंग में बहुत ही मदद करने जा रहा है।
सो हम देख रहे हैं कि करोड़पतियों की संख्या जो वही जो 2015 में सड़सठ प्रतिशत था, वही 2020 में इक्यासी प्रतिशत हो गया। अगर हम पार्टी वाइज करोड़पतियों की बात करें तो बीजेपी में सबसे ज़्यादा पैंसठ, वहीं आरजेडी में उसके बाद नंबर टू पर आरजेडी था जिसपे राजद, आरजेडी कहने का मतलब राजद जो 64 कैंडिडेट थे, वहीं जदयू में 38 कैंडिडेट और कांग्रेस को चौ चौदह कैंडिडेट जो थे वो करोड़पति। ये जो चुनाव आयोग के द्वारा डाटा जारी किया जाता है, ये मैं नहीं कर रहा हूँ कि इतने कैंडिडेट जो थे ये था, ये जितनी भी डाटा है चुनाव आयोग के द्वारा पब्लिश किए गए हैं। वहीं अगर हम आपराधिक केस वाले जीते हुए प्रत्याशियों की बात करें तो 2015 में जो था 142 कैंडिडेट जो थे आपराधिक प्रवृत्ति के थे, वहीं 2020 में यह जो है 183 पर पहुंच गया। अगर हम पार्टी वाइज देखें कि किस पार्टी के कितने दागी कैंडिडेट इस बार चुनकर आए, तो उसमें राजद जो है, राजद के जो है भारतीय चुनावी तंत्र में सुधार के जो पूर्व प्रयास किए गए हैं, अर्थात आपराधिक मामलों को रोकने के लिए, वैसे कैंडिडेट जो आपराधिक प्रवृत्ति के हैं उनकी संख्या को रोकने के लिए जो चुनाव आयोग के द्वारा कुछ फैसले किए गए, कदम उठाए गए हैं, उनको हम देखने का प्रयत्न करते हैं। भारतीय राजनीति में जनप्रतिनिधियों के चुनाव में पारदर्शिता और जनता के प्रति उनके उत्तरदायित्व को पुनः रेखांकित करने के लिए लंबे समय से चुनावी तंत्र में सुधारों की मांग उठती रही है। इसे देखते हुए समय समय पर चुनावी प्रक्रिया में सुधारों के लिए विभिन्न समितियां अर्थात आयोगों का गठन किया गया। इनमें से कुछ को हम चर्चा यहाँ पर करेंगे। सबसे पहले उन्नीस सौ नब्बे का दिनेश गोस्वामी कमेटी का करते हैं। दिनेश गोस्वामी समिति ने अपनी रिपोर्ट में चुनावी खर्च पर नियंत्रण, अर्थात जो पॉलिटिकल प्रचार होता है उस पर नियंत्रण, खर्च पर नियंत्रण, कंपनियों द्वारा दिए गए चंदे अर्थात फंडिंग पर रोक और चुनाव में राज्य की भूमिका और इसके साथ ही चुनावों के अन्य पहलुओं जैसे प्रचार के समय आयु सीमा, चुनाव आयोग के अधिकार आदि संबंधी निगरानी और प्रावधानों की सिफारिश की थी। वहीं अगर हम उन्नीस सौ तिरानवे के बोहरा कमेटी की बात करें तो बोहरा समिति ने राजनीति में बढ़ते हुए आपराधिकरण और उनके राजनीतिक संरक्षण पर चिंता व्यक्त करते हुए इस समस्या के समाधान के लिए विभिन्न अपराध नियंत्रण संस्थाओं जैसे सीबीआई, इनकम टैक्स और नारकोटिक्स आदि की सहायता लेने की सलाह दी थी। वहीं अगर इंद्रजीत गुप्ता समिति की बात करें तो इंद्रजीत गुप्ता समिति ने अपनी रिपोर्ट में राजनीति में भ्रष्टाचार और अपराध को कम करने के लिए राज्य द्वारा चुनावी खर्च वहन किए जाने की सिफारिश की थी। अगर हम उन्नीस सौ निन्यानवे के विधि आयोग की रिपोर्ट की बात करें तो वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में विधि आयोग ने अपनी एक सौ सत्तरवीं रिपोर्ट में लोकसभा और विधानसभा के चुनावों को एक साथ कराने का समर्थन किया था।
अगर हम बांचू समिति, जो कि प्रत्यक्ष कर जाँच समिति पर आधारित थी, की बात करें तो बांचू समिति ने राजनीतिक चंदे के विनियमन अर्थात रेगुलेशन के साथ साथ राजनीतिक दलों के अन्य आर्थिक गतिविधियों पर अपनी रिपोर्ट जारी की थी। तो ये था कुछ समितियां जिसने अपराध भारतीय राजनीति में हुए अपराधीकरण के बढ़ते हुए कदमों को रोकने का प्रयत्न किया था और अपने सुझाव दिए थे। चुनावी फैसलों, जो चुनावी सुधार से संबंधित सर्वोच्च न्यायालय के जो महत्वपूर्ण फैसले हैं, अब उनको हम देखने का प्रयत्न करेंगे कि आखिर supreme court का वो कौन-कौन से महत्वपूर्ण फैसले हैं जो चुनाव से संबंधित है। अक्टूबर उन्नीस सौ चौहत्तर में सर्वोच्च न्यायालय के कंवरलाल गुप्ता बनाम अमरनाथ चावला व अन्य मामले में प्रत्याशी के प्रचार पर होने वाले किसी प्रकार के खर्च अर्थात पार्टी प्रायोजक या किसी समर्थक द्वारा को प्रत्याशी के लिए निर्धारित सीमा में जोड़ने का निर्देश दिया गया। वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में दाखिल भारत सरकार बनाम एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स मामले में वर्ष 2002 में फैसला देते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने केंद्र, राज्य और स्थानीय चुनावी नामांकन भरने के दौरान प्रत्याशियों को अपने उम्मीदवार प्रत्याशियों को अपनी आपराधिक, वित्तीय और शैक्षणिक पृष्ठभूमियों से संबंधित विस्तृत जानकारी सार्वजनिक करने का निर्देश दिया था। वर्ष 2013 में People's Union for Civil Liberties नामक संस्था द्वारा दाखिल एक याचिका पर सुनवाई के बाद सर्वोच्च न्यायालय ने चुनावी मतपत्र अर्थात ईवीएम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन में नोटा अर्थात नन ऑफ the above को शामिल करने का आदेश दिया था। अर्थात जो नोटा को शामिल करने का आदेश दिया गया था वो 2013 में People's Union for Civil Liberties नामक संस्था के द्वारा दाखिल एक याचिका पर फैसला सुनाते हुए supreme court ने दिया था। वहीं वर्ष 2017 की एक महत्वपूर्ण फैसला की बात करें तो उसमें सर्वोच्च न्यायालय ने प्रत्याशियों के लिए अपनी आपराधिक पृष्ठभूमि से संबंधित जानकारी सार्वजनिक करने की अनिवार्यता को दोहराते हुए, रिपीट करते हुए राजनीतिज्ञों पर चल रहे आपराधिक मामलों की सुनवाई के लिए एक फास्ट ट्रैक कोर्ट की स्थापना करने का आदेश दिया था। अब हम देखने का प्रयत्न करेंगे कि राजनीतिक अपराधीकरण पर सर्वोच्च न्यायालय के जो द्वारा आदेश दिया गया है उनके क्या प्रभाव हो सकते हैं। तो उनके प्रभाव में हम सबसे पहले ये देखेंगे कि चुनावी पारदर्शिता में वृद्धि हो सकती है। अर्थात चुनावी की जो ट्रांसपेरेंसी, इलेक्शन का जो जो ट्रांसपे इलेक्शन ट्रांसपेरेंसी की अगर हम बात करें तो उसमें वृद्धि देखने को मिल सकता है। कैसे? सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के बाद राजनीतिक दलों को प्रत्याशियों की आपराधिक पृष्ठभूमि से संबंधित जानकारी जो है सार्वजनिक करने पर बाध्य कर सकेंगे और ऐसा न करने पर उनके खिलाफ कार्रवाई की जा सकेगी और इससे राजनीतिक के अपराधीकरण में कमी के साथ ही चुनावी पारदर्शिता में वृद्धि होगी। राजनीतिक दलों पर नैतिक दबाव भी बनेगा। राजनीतिक सुधार के लिए सभी हितकार हितधारकों का सहयोग होना अति आवश्यक है। न्यायालय के इस फैसले के बाद राजनीतिक दलों पर नैतिक दबाव बढ़ेगा और राजनीतिक दल ऐसे किसी व्यक्ति को चयन से बचेंगे जिसे सार्वजनिक मंचों पर दल की दल की क्रिटिसिज्म हो। सो बट ऐसा हो नहीं रहा है। आप देख सकते हैं कि कोशिश तो यही की जा रही है कि भाई राजनीतिक दल जो है कम से कम आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों को टिकट दें, लेकिन आप देखेंगे बिहार विधानसभा का जो चुनाव हाल ही में हुआ है वो एक लाइव एग्जाम्पल है कि कितने प्रत्याशी, दो तिहाई प्रत्याशी जो है वो जो चुनकर गए हैं बिहार विधानसभा चुनाव में, उन पर किसी न किसी तरह के आपराधिक केस दर्ज हैं। जागरूक मतदान, तो मतदाता में भी हम देखेंगे कि इस तरह से जो मतदाता में है उनको भी जागरूकता होगी, वो जान सकेंगे कि कौन से कैंडिडेट जो है किस तरह के है, उनकी क्वालिफिकेशन क्या है, किस पर क्या आरोप है या नहीं है। इन्फॉर्म्ड वोटिंग इसको हम बोलते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के बाद राजनीतिक दलों को न सिर्फ आपराधिक पृष्ठभूमि के प्रत्याशियों की जानकारी सार्वजनिक करनी होगी, बल्कि इस संबंध में कम से कम तीन बार स्थानीय भाषा के समाचार पत्र और राष्ट्रीय समाचार पत्रों के साथ सोशल मीडिया आदि पर स्पष्टीकरण देना होगा। इस व्यवस्था से मतदाताओं के बीच राजनीतिक दलों और स्थानीय प्रत्याशियों के बारे में जागरूकता बढ़ेगी और वे इसके आधार पर बेहतर उम्मीदवार का चयन कर सकेंगे। अब क्या चुनौतियां हो सकती है उसको हम देख सकते हैं कि ये सब करने में क्या चुनौतियां आ सकती है। सर्वोच्च न्यायालय ने अपने आदेश में राजनीतिक में शामिल आपराधिक पृष्ठभूमि के लोगों पर प्रत्यक्ष कार्रवाई के बजाय यह निर्णय राजनीतिक दलों और जनता के विवेक पर छोड़ दिया है। ऐसे में न्यायालय के आदेश से राजनीति में जल्द बड़े बदलाव की उम्मीद नहीं की जा सकती है। अर्थात supreme court ने यह जो है फैसला जो है चुनने और पिकअप की जो फ्रीडम जो है राजनीतिक पार्टी के ऊपर दे दी है, तो आप जल्द बदलाव की तो उम्मीद नहीं कर सकते और खास करके पॉलिटिकल पार्टी से तो आप कुछ नहीं उम्मीद कर सकते हैं कि वो कोई भी जो फैसला है वो supreme court का जो डिसीजन है उसको इतनी आसानी से अडॉप्ट कर लेगा। सर्वोच्च न्यायालय के आदेश में चुनाव आयोग को आपराधिक पृष्ठभूमि वाले व्यक्तियों पर कार्रवाई के स्थान पर उनकी निगरानी करने और इस संबंध में नियमानुसार न्यायालय को सूचित करने के निर्देश दिए गए हैं। यह व्यवस्था राजनीतिक आपराधिक जो अपराधियों को लेकर पहले से लंबी न्यायिक प्रक्रिया पर समाधान प्रदान करने के बजाय उसे और अधिक जटिल बनाती है। अर्थात सर्वोच्च न्यायालय के जो आदेश जो है, आदेश में चुनाव आयोग को जो आपराधिक पृष्ठभूमि वाले व्यक्तियों पर कार्रवाई के स्थान पर उनका निगरानी करने का जो आदेश दिया गया है, ये सारे प्रक्रिया को जो है एक लंबा प्रोसेस बना देता है। और यही कारण है कि अपराधी प्रवृत्ति के लोग जो हैं इलेक्शन में आपको देखने को मिलेंगे और जो जिनको पार्टियां जो है उनको टिकट देता है, क्योंकि केस इतना सालों साल दर पेंडिंग चला जाता है। क्योंकि इंडिया में कहावत है ना कि जब तक आप उस पर जो केस है वो फाइनल नहीं होता उसको आप, आप आपराधिक घोषित नहीं कर सकते हैं।
और कुछ हद तक ये सही भी है कि कई बार ऐसा देखने को मिला है कि किसी कैंडिडेट पर जानबूझकर आरोप लगा दिया जाता है, लेकिन जो फास्ट ट्रैक कोर्ट की जो मैकेनिज्म की जो स्थापना की बात कही गई उसकी करना नितांत ही आवश्यक है यहाँ पर, क्योंकि जब तक केसों को अगर फास्ट ट्रैक कोर्ट के माध्यम से नहीं निपटाया जाएगा तो केस इतने साल लंबित होंगे कि मजबूरन लोगों को, आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों को चुनना पड़ता है। अब हम देखते हैं राजनीतिक पारदर्शिता के संदर्भ में न्यायालय का जो यह आदेश तभी प्रभावी हो सकता है जब राजनीतिक दल इस संदर्भ में नियमों का सही पालन करे और जनहित का ध्यान रखते हुए सही जानकारी दे, परंतु गलत या झूठे समाचार अर्थात फेक न्यूज के इस दौर में जनता तक सही जानकारी को पहुंचाना बहुत ही कठिन है। अतः न्यायालय के आदेश से राजनीति में बड़े सुधारों की उम्मीद नहीं की जा सकती है। जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल फेक न्यूज़ के समय चला है, आप फेक न्यूज़ तो सोशल मीडिया पर देख सकते हैं। इस समय में आप supreme court के आदेश से राजनीति में बड़े सुधार की उम्मीद नहीं कर सकते हैं। आगे की क्या राह, राह होनी चाहिए, अर्थात क्या होनी चाहिए, what is the way ahead, इस पर हम चर्चा अगर करें। सर्वोच्च न्यायालय को राजनीतिक दलों के आंतरिक मामलों में सुधार करने के बजाय अपराधियों को राजनीति से दूर रखने के लिए स्पष्ट एवं कड़े नियम निर्धारित करने चाहिए। अर्थात सर्वोच्च न्यायालय को चाहिए कि ऐसे व्यक्ति को राजनीति से दूर ही रखा जाए। राजनीति में भ्रष्टाचार और अपराध को रोकने के लिए चुनाव आयोग व अन्य नियामकों को कार्रवाई के लिए आवश्यक जो अधिकार हैं वो प्रदान करना चाहिए, अर्थात जो रिक्वायर्ड राइट्स हैं वो चुनाव आयोग को दिए जाना चाहिए supreme court के द्वारा, सो that supreme जो चुनाव आयोग है इस पर सख्त एक्शन ले सके। क्योंकि कई बार आप देखते हैं चुनाव आयोग तो कुछ एक्शन लेता नहीं है, जिस जो अगर पार्टी सपोज that अभी बीजेपी सेंटर में है तो बीजेपी का फेवर हो जाता है, ये ऐसा आरोप देखने को मिलता है। हालाँकि चुनाव आयोग एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, इसे निष्पक्षता के साथ काम करनी चाहिए, लेकिन होता नहीं है। आपको पता, आप भली भांति जानते हैं कि जनरली क्या होता है कि जिसकी सरकार रहती है वो कुछ ना कुछ इन्फ्लुएंस करता ही है इस बॉडीज को, चाहे चुनाव आयोग हो, सीबीआई हो, कोई भी डिपार्टमेंट है उसको इन्फ्लुएंस करता ही है। राजनीति में आपराधिक पृष्ठभूमि के व्यक्तियों पर नियंत्रण में सबसे महत्वपूर्ण योगदान राजनीतिक दलों और जनता का है। राजनीतिक दलों को जनता के प्रति अपने उत्तरदायित्वों का पालन करते हुए आपराधिक पृष्ठभूमियों के व्यक्तियों का चयन न कर राजनीति के अपराधीकरण को रोकने में योगदान देना चाहिए। देखिए, जब चुनाव होता है तो सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति कौन? सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति जनता। अब ये जनता के विवेक पर है कि वो किस व्यक्ति को चुनकर भेज रहा है। सो, जो पॉलिटिकल अवेयरनेस है, जनता की जो जागरूकता है, इसमें बहुत ही योगदान दे सकता है रादर देन supreme court का कोई इम्पोजिशन।
इसमें अगर जनता चाहे तो जो पॉलिटिकल पार्टियां का जो वैसे लोग जिन पर आपराधिक केस दर्ज है उनको दरकिनार कर सकते हैं। इसके साथ ही यह अति आवश्यक है कि जनता भी बिना किसी लालच या पूर्वाग्रह के अपने प्रतिनिधियों का चुनाव उनकी योग्यता के आधार पर करे। अर्थात जनता का यह भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वह किसी बिना लालच और पूर्वाग्रह के वैसे कैंडिडेट जो रियली में एलिजिबल हैं उनको चुनकर आगे संसद तक या बिहार जो जो विधानसभा है वहां तक पहुंचाए। ये जनता की रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है, ये जनता की जवाबदेही बन जाती है, जनता की जागरूकता कि यह अटेम्प्ट होगा। अगर जनता जागरूक होगा तो वैसे कैंडिडेट को चुनेगा जो क्वालिफाइड हो, वेल क्वालिफाइड हो। किसी लोकतांत्रिक व्यवस्था में बल प्रयोग द्वारा लंबे समय के लिए कोई भी सकारात्मक परिवर्तन नहीं किया जा सकता है, बल्कि इसके लिए जनता का अपने अधिकारों के प्रति जागरूक होना और सरकार में जनहित से प्रेरित इच्छा शक्ति का होना बहुत ही आवश्यक है। दो तीन चीज़ों की नितांत आवश्यकता जो होती है वो सबसे पहले कि वोटर्स जो है वो जागरूक हो। किसी को आप बाई फोर्स कुछ नहीं करवा सकते हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि बाई फोर्स हम बहुत बड़ा रिफॉर्म्स ले आएंगे तो ऐसा संभव नहीं है। बाई फोर्स कोई भी रिफॉर्म्स नहीं आया है। तो सबसे पहले आपको जनता को जागरूक करना होगा, जनता को जागरूक बनना होगा, तभी इसमें चुनाव में रिफॉर्म्स देखने को मिलेंगे। तभी जो है दागी दागी कैंडिडेट जो है लोकसभा, राज्यसभा और ये जो आपको लोकसभा और विधानसभा में कम जाएंगे। सो thank you. अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों को भी शेयर जरूर करें और लाइक बटन को प्रेस कर दें।